गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं Vinay Kumar आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं Upsc परीक्षा ऑनलाइन क्लासेस में। दोस्तों आज 4 April 2021 की हम करंट अफेयर पढ़ने वाले हैं और डेली की तरह सुबह सात बजे मैं आपको एक वीडियो देता हूं जो कि करंट अफेयर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से रिलेटेड होती है और इसमें मैं आपको पूरे डिटेल के साथ एक एक क्वेश्चन कवर कराता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं अपने पहले क्वेश्चन से। सबसे पहले अपने क्वेश्चन की अगर बात करें तो देखिए पहला क्वेश्चन हमारा दे रखा है यहाँ पर, पाकिस्तान ने भारत के साथ किन चीज़ों के आयात पर लगे प्रतिबंध को हटा दिया है। तो देखिए यहाँ पर पाकिस्तान ने काफ़ी लंबे समय से जो विवाद चल रहा था, देखिए काफ़ी ज़्यादा मतलब इस समय पाकिस्तान के साथ काफ़ी ज़्यादा विवाद चल रहा था, उसके ख़त्म करने के यहाँ पर संकेत नज़र आ रहे हैं। और पाकिस्तान ने क्या करा है, चीनी, कपास और सूत के जो व्यापार होता था, आयात होता था, उस पर से जो प्रतिबंध था इसको हटा दिया है। बात करें यहाँ पर देखिए अगर पाकिस्तान के प्रधानमंत्री की बात करें तो देखिए इनका नाम है इमरान खान और राष्ट्रपति हैं आरिफ अलवी और मुद्रा चलती है यहाँ पर रुपया, ठीक है, पाकिस्तानी रुपया कहते हैं इसको। तो ये हमारे यहाँ पर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पर, Japan bank of international corporation ने किस भारतीय बैंक के साथ एक अरब डॉलर का ऋण समझौता किया है? तो यहाँ पर ये देखिए ये समझौता हुआ है एसबीआई के द्वारा। एसबीआई ने यहाँ पर देखिए इस समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं और एसबीआई की स्थापना की बात करें तो 1 जुलाई 1955 को यहाँ पर क्या हुआ, इस एसबीआई की स्थापना हुई है। एसबीआई का मुख्यालय पड़ता है दोस्तों मुंबई में और इसके वर्तमान में जो अध्यक्ष हैं इनका नाम है दिनेश कुमार खारा। क्या नाम है? दिनेश कुमार खारा। तो याद रखिएगा Japan bank of international corporation के साथ ये समझौता हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पर हमारा, चीन और किस देश के बीच 25 साल के राजनीतिक सहयोग समझौते पर हस्ताक्षर किए गए हैं? तो देखिए चीन के साथ, जैसे कि अभी एक क्वेश्चन पीछे पाकिस्तान और भारत से रिलेटेड था कि वहाँ पर चीन के साथ जो सॉरी चीनी का जो आयात था उस पर से प्रतिबंध हटा दिया पाकिस्तान ने। इसी प्रकार से देखिए यहाँ पर चीन के साथ और पूछा है कि किस देश के साथ यहाँ पर 25 साल के राजनीतिक सहयोग समझौते पर हस्ताक्षर किया गया, तो देखिए ईरान के साथ किए गए हैं। और यहाँ पर देखिए बात करें चीन की राजधानी की, तो चीन की राजधानी है बीजिंग और इसका पुराना नाम आप इसको कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। आ, मुझे कमेंट करके बताइएगा कि चीन का जो सॉरी चीन की राजधानी क्या है, बीजिंग। बीजिंग का जो पुराना नाम है ये क्या है, तो याद रखिएगा, ठीक है। और ऑप्शन में आपको हिंट दे रहा हूँ, पी से स्टार्ट होता है और लास्ट में जी आता है, लास्ट में जी आता है, ठीक है। तो ये आपका मैंने हिंट दे दिया, आप इसको कमेंट करके बताइएगा। राष्ट्रपति यहाँ पर देखिए शी जिनपिंग, कौन नहीं जानता होगा, सभी जानते हैं, बहुत नाम उनका चलता है आजकल, ठीक है। तो शी जिनपिंग ये राष्ट्रपति है और मुद्रा देखिए यहाँ पर क्या है, युआन। और दूसरी जो इसका नाम है देखिए इसको कहते हैं रेम्बिजी। मुद्रा कौन सी है, रेम्बिजी, तो इसको भी याद रखिएगा।
और इसके बाद ईरान की अगर बात करें तो देखिए ईरान की राजधानी है तेहरान और यहाँ पे राष्ट्रपति कौन है? हसन रूहानी, हसन रूहानी। और मुद्रा चलती है यहाँ पर रियाल। तो ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, इसको आप बिल्कुल बारीकी से समझिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि बीजिंग जो है इसका पुराना नाम क्या था। और आया हुआ क्वेश्चन अभी एनटीपीसी के जो एग्जाम हुआ इसमें क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है, तो इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, किस राज्य के असेंबली को जैव विविधता विरासत स्थल में शामिल किया गया है? तो देखिए किस राज्य के, सॉरी असेंबली नहीं है, अम्बोली लिखा है, गलत पढ़ लिया मैंने। यहाँ पर क्वेश्चन है किस राज्य के अम्बोली को जैव विविधता विरासत स्थल में शामिल किया गया है? तो देखिए महाराष्ट्र है, तो महाराष्ट्र की एक जगह है, ठीक है, अम्बोली, इसको शामिल किया गया, एक पार्क जैसा है। और राज्यपाल यहाँ पर देखिए कौन है? भगत सिंह कोश्यारी। और राजधानी देखिए इसकी है मुंबई। साथ ही साथ यहाँ पर देखिए मुख्यमंत्री को भी पढ़ लेते हैं हम एक बार। देखिए मुख्यमंत्री कौन है? उद्धव ठाकरे। और ये किस पार्टी के हैं? तो ये शिवसेना के हैं, ठीक है, इसको याद रखिएगा, शिवसेना के हैं उद्धव ठाकरे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पर हमारा ब्रिटानिया, ठीक है, ब्रिटानिया का अतिरिक्त निदेशक किसको बनाया गया? तो देखिए ब्रिटानिया एक कंपनी है और आपने अक्सर कर यहाँ पर देखिए ब्रिटानिया के बिस्कुट सुने होंगे, टॉफ़ियाँ सुनी होंगी, तो ये काफ़ी फेमस कंपनी है ब्रिटानिया। ब्रिटानिया का अतिरिक्त निदेशक किसको बनाया गया? तो देखिए डॉक्टर उर्जित पटेल को बनाया गया है। और उर्जित पटेल इससे पहले भारतीय रिजर्व बैंक के पूर्व गवर्नर रह चुके हैं, ठीक है, भारतीय रिजर्व रिजर्व बैंक के गवर्नर रह चुके हैं। और इन्हीं के समय में जो नोटबंदी हुई थी, ठीक है, वो नोटबंदी आपको याद होगा, नोटबंदी हुई थी। तो अब आपको यहाँ पर, ठीक है, वो डेट बतानी है जब नोटबंदी हुई थी, इसको कमेंट करके आपको बताना है कि नोटबंदी किस समय में हुई थी और डेट बतानी है, ठीक है, याद रखिएगा, उसकी पूरी डेट, एक्यूरेट डेट आपको कमेंट करके बतानी है। ब्रिटानिया लिमिटेड, ब्रिटानिया इंडस्ट्री की बात करें तो देखिए इसके सीईओ वर्तमान में है वरुण बेरी, वरुण बेरी। और इसका मुख्यालय पड़ता है दोस्तों बेंगलुरु, बेंगलुरु में इसका मुख्यालय है। और स्थापना हुई थी अट्ठारह सौ बानवे में, ब्रिटानिया की स्थापना हुई थी अट्ठारह सौ बानवे में। ये आपका क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पर हमारा, किसने light weight bullet proof jacket विकसित की है? तो देखिए ये मतलब साइंटिफिक काम है, तो यहाँ पर हमारे लिए डीआरडीओ ही इंपॉर्टेंट होगा और इसका तो याद रखिएगा डीआरडीओ लैब के द्वारा इसको बनाया गया है। और डीआरडीओ की फुल फॉर्म की बात करें तो देखिए डीआरडीओ की फुल फॉर्म पूछी गई है एक बार, defence research and development organisation, DRDO की फुल फॉर्म होती है। और इसके वर्तमान में जो अध्यक्ष इनका नाम है जी सतीश रेड्डी। और मुख्यालय देखिए पड़ता है नई दिल्ली में, डीआरडीओ का मुख्यालय कहाँ पड़ता है? नई दिल्ली में। और उन्नीस सौ अट्ठावन में क्या हुई है, इसकी स्थापना हुई है। अभी देखिए डीआरडीओ दिवस मनाया जाता है, ये क्वेश्चन भी आ चुका है, डीआरडीओ दिवस। तो डीआरडीओ दिवस देखिए एक जनवरी को मनाया जाता है, इसको भी आप याद करिए, एक जनवरी को डीआरडीओ दिवस मनाया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पर हमारा, सुपारी पालन पुस्तक का विमोचन किसके द्वारा किया गया? तो देखिए सुपारी पालन जो पुस्तक है इसका विमोचन किया गया था उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू के द्वारा, उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू के द्वारा। और सुपारी पालन ये किताब है, इसके लेखक हैं डॉक्टर शैलेंद्र जोशी, डॉक्टर शैलेंद्र जोशी। ठीक है, तो यहाँ पर ही हमारा क्वेश्चन है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, क्वेश्चन लिखा है कि पहला पूर्ण विद्युतीकृत भारतीय रेलवे जोन कौन सा बना है? तो इसका नाम है पश्चिम मध्य रेलवे। पश्चिम मध्य रेलवे पूरी तरीके से क्या हो चुका है, पूर्णतः विद्युत से संचालित होने वाला रेलवे जोन बन चुका है। यहाँ पर पूरी तरीके से जो काम बचा था, अभी कोटा राजस्थान के पास थोड़ा सा काम बचा था, उसको भी कंप्लीट कर लिया गया। लगभग 3200 किलोमीटर का ये वर्क था जिसको पूरा कर लिया गया और इसके तहत यहाँ पर पश्चिम मध्य रेलवे क्या हो चुका है, पूरी तरीके से पूरी तरीके से विद्युतीकृत हो चुका है। रेल मंत्री की दोस्तों अगर बात करें तो देखिए पीयूष गोयल, पीयूष गोयल कौन है, रेल मंत्री और वर्तमान में उद्योग मंत्री का भी अतिरिक्त प्रभार इनको दिया गया है। पश्चिम मध्य रेलवे का मुख्यालय पड़ता है दोस्तों जबलपुर में। ठीक है, कहाँ पड़ता है, जबलपुर में। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, किसके द्वारा राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद, राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद एनसीटीई वेब पोर्टल के लिए माई नैप 2020 प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया गया? तो देखिए यहाँ पर इसको लॉन्च किया गया है रमेश पोखरियाल निशंक के द्वारा। किसके द्वारा? रमेश पोखरियाल निशंक के द्वारा। और केंद्रीय शिक्षा मंत्री हैं वर्तमान में रमेश पोखरियाल निशंक। कौन है? केंद्रीय शिक्षा मंत्री। तो ये भी आप याद रखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, क्षमता निर्माण आयोग का अध्यक्ष किसको बनाया गया है? तो इनका नाम है आदिल जुनै जैनुल भाई, आदिल जैनुल भाई। और भारतीय गुणवत्ता परिषद के इससे पहले ये अध्यक्ष रह चुके हैं। और ये जो आयोग है क्षमता निर्माण आयोग, इसका जो मतलब उद्देश्य है वो ये है कि जितने भी सिविल सेवक हैं उनको बहुत ही अच्छे तरीके से प्रशिक्षित करना। तो यहाँ पर इसका जो अध्यक्ष बनाया गया है वो जैनुल आदिल जैनुल भाई को बनाया गया है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर हमारा है, फास्ट टैग्स जारी करने के लिए किनके बीच साझेदारी हुई है? तो यहाँ पर देखिए आंसर है इसका फ़ोनपे और आईसीआईसीआई बैंक। तो फ़ोनपे ऐप और आईसीआईसीआई बैंक के बीच में यहाँ पर साझेदारी हुई है। इसके तहत जो फास्टैग्स हो गया या ऑनलाइन मतलब जो भी ट्रांजैक्शन होता है उसको बढ़ावा देने के लिए साझेदारी हुई है। और यहीं पर अगर हम बात करें तो देखिए फ़ोनपे के सीईओ की, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सीईओ, याद रखिएगा समीर निगम। इसके बाद फ़ोनपे का मुख्यालय कहाँ पर पड़ता है? ये आपका पड़ता है बेंगलुरु कर्नाटक में, जबकि आईसीआईसीआई बैंक का मुख्यालय आपका पड़ता है मुंबई महाराष्ट्र में। इसके एमडी और सीईओ की बात करें तो इनका नाम है संदीप बख्शी। तो देखिए संदीप बख्शी और यहाँ पर कौन है? समीर निगम। टैगलाइन अगर हम बात करें आईसीआईसीआई बैंक की तो इसकी टैगलाइन है हम है ना ख्याल आपका, हम है ना ख्याल आपका, ये आईसीआईसीआई बैंक की टैगलाइन है। दोस्तों अब बढ़ते हैं अपने क्विज क्वेश्चन की तरफ और आज का क्विज क्वेश्चन है ये आपको मेरी पिछली वीडियो में इसका आंसर मिलेगा। आपको 2 अप्रैल वाली जो मेरी वीडियो है इसमें से आपको, सॉरी 3 अप्रैल वाली जो मेरी वीडियो है इसमें से आपको आंसर मिलेगा और वहाँ से आपको देख के आंसर बताना है, ठीक है। कमेंट जरूर कीजिएगा। डब्ल्यू ई एफ के जेंडर गैप सूचकांक में भारत का स्थान कौन सा था? तो यहाँ पर आपके चार ऑप्शन हैं, इन चारों ऑप्शन में से आपका एक आंसर सही है और इस आंसर को आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर आप बताएं कमेंट करके। और जिन बच्चों को नहीं पता है, जो रेगुलर वीडियो देख रहे हैं वो तो कमेंट करके बता ही देंगे, जिन बच्चों को नहीं पता है तो इसका आंसर मेरी पिछली 3 अप्रैल वाली वीडियो में होगा, वहाँ से आप इसको देखिए वीडियो को और पढ़िए और वहाँ से फिर आके आप इसमें कमेंट कीजिए, ठीक है। तो इतना काम जरूर कर दीजिएगा। और आज हम अपनी वीडियो को यहीं पर रोकते हैं, कल मिलते हैं आपको नए क्वेश्चंस के साथ, नए करंट अफेयर क्वेश्चंस के साथ सुबह 7 बजे। याद रखिएगा टाइम फिक्स टाइम है, बिल्कुल सुबह 7 बजे आपको करंट अफेयर के बेहतरीन क्वेश्चन मिलेंगे। और आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, बाय बाय।